Hello friends, welcome to my channel Allaboutjobs में। फ्रेंड्स, FACT की तरफ से एक बहुत ही अच्छे RECRUITMENT के लिए नोटिफिकेशन निकल के आया है, जिसमें डिप्लोमा बी बीटेक वाले अप्लाई कर सकते हैं। कोई भी एप्लीकेशन फ़ी नहीं रखा गया है, कोई भी एग्जामिनेशन नहीं रखा गया है, डायरेक्ट इंटरव्यू होगा। इसमें आपको सैलरी 45,000 पर मंथ मिल जाएगी। इसमें ऑल ओवर इंडिया किसी भी स्टेट से आप लोग बिलोंग करते हो तो इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। तो मैं इस वीडियो में डिटेल्स नोटिफिकेशन के बारे में डिस्कस करने वाला हूँ कि कौन सी पोस्ट निकल के आया है, उसके बाद eligibility क्या रखा गया है, selection procedure and application procedure क्या होने वाली है। तो हर एक चीज़ एक एक करके डिटेल्स में डिस्कस करूंगा और लास्ट में वेबसाइट में जाके दिखाऊंगा इसमें अप्लाई कैसे करना है। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा ताकि आप लोगों को हर एक इन्फॉर्मेशन अच्छे समझ में आ जाए। तो नेक्स्ट चलते हैं Official Notification की तरफ। तो फ्रेंड्स, ये है इसका Official Notification जो आप लोग देख पा रहे हो, The Fertilisers and Chemicals Travancore Limited की तरफ से आया है। तो फ्रेंड्स, नोटिफिकेशन स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन को प्रेस कर दो ताकि आपको आने वाले सारी अपडेट मिल सके। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करे, कमेंट करे, शेयर करे और चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करे ताकि मैं मोटिवेशन मिले ऐसे अच्छे अच्छे नोटिफिकेशन आप लोगों के लिए लेके आने के लिए। तो स्टार्ट करते ही डिटेल्स नोटिफिकेशन की। तो फ्रेंड्स, फर्स्ट ऑफ ऑल ये कॉन्ट्रैक्चुअल जॉब है, कोई परमानेंट जॉब नहीं है। नेक्स्ट फ्रेंड्स, इसमें बहुत सारे अलग अलग पोस्ट के लिए वैकेंसी निकल के आया है, बट मैं इस वीडियो में कुछ पर्टिकुलर पोस्ट के बारे में डिस्कस करने वाला हूँ, जिसमें फर्स्ट है इंजीनियर डिजाइन इलेक्ट्रिकल के लिए। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में अगर आप लोग electrical, electrical and electronics, electrical and instrumentation engineering में से चार साल का बी बी टेक करके रखे हो तो इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। और उसके साथ मिनिमम एक साल का पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस मांगा गया है। और उसके अलावा आपका इंजीनियरिंग ड्राइंग और ऑटोकैड वगैरह में नॉलेज होनी चाहिए। नेक्स्ट है इंजीनियर डिजाइन इंस्ट्रूमेंटेशन के लिए। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में अगर आप लोग instrumentation, instrumentation and control, electronics and instrumentation, electrical and instrumentation और अप्लाइड इलेक्ट्रॉनिक्स और इंस्ट्रूमेंटेशन इंजीनियरिंग में से चार साल का बी बी टेक करके रखे हो तो इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। और उसके साथ मिनिमम एक साल का पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस मांगा गया है। नेक्स्ट पोस्ट है इंजीनियर मैकेनिकल के लिए, जिसमें एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में अगर आप लोग मैकेनिकल इंजीनियरिंग में से चार साल का बी बी टेक करके रखे हो तो इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। और उसके साथ मिनिमम एक साल का पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस मांगा गया है। नेक्स्ट पोस्ट है इलेक्ट्रिकल इंजीनियर के लिए। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में अगर आप लोग electrical, electrical and electronics, electrical and instrumentation engineering में से चार साल का बी बी टेक करके रखे हो तो इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। और उसके साथ मिनिमम एक साल का पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस मांगा गया है। नेक्स्ट है इंस्ट्रूमेंटेशन के लिए, जिसमें एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में अगर आप लोग इंस्ट्रूमेंटेशन इंजीनियरिंग में से चार साल का बी बी टेक करके रखे हो तो इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। और उसके साथ मिनिमम एक साल का पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस मांगा गया है। नेक्स्ट पोस्ट है सिविल के लिए। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में अगर आप लोग सिविल इंजीनियरिंग में से चार साल का बी बी टेक करके रखे हो तो इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। और उसके साथ मिनिमम एक साल का पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस मांगा गया है। नेक्स्ट पोस्ट है रेसिडेंट कंस्ट्रक्शन मैनेजर के लिए। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में अगर आप लोग सिविल इंजीनियरिंग में से चार साल का बी बी टेक करके रखे हो तो इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। और उसके साथ मिनिमम पाँच साल का पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस मांगा गया है। नेक्स्ट पोस्ट है साइट सुपरवाइजर मैकेनिकल के लिए। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में अगर आप लोग मैकेनिकल इंजीनियरिंग में से तीन साल का डिप्लोमा करके रखे हो तो इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। और उसके साथ मिनिमम पाँच साल का पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस मांगा गया है। और नेक्स्ट पोस्ट है साइट सुपरवाइजर सिविल के लिए।
जिसमें अगर आप लोग सिविल इंजीनियरिंग में से तीन साल का डिप्लोमा किए हो तो इसके लिए अप्लाई कर सकते हो और उसके साथ मिनिमम पाँच साल का पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस मांगा गया है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं एज लिमिट के बारे में। तो फ्रेंड्स यहीं पे डिजाइन इंजीनियर पोस्ट के लिए maximum age limit 35 years तक रखा गया है। साइट सुपरवाइजर पोस्ट के लिए maximum age limit 35 years तक रखा गया है और रेसिडेंट कंस्ट्रक्शन मैनेजर के लिए maximum age limit 45 years तक रखा गया है। उसके अलावा अगर आप लोग S C, S T, O B C और पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट हो तो उन लोगों को as per government norms age relaxation मिल जाएगी। बात कर लेते हैं सैलरी के बारे में। तो फ्रेंड्स यहीं पे डिजाइन इंजीनियर पोस्ट के लिए आपको maximum salary thirty thousand per month मिल जाएगी। रेसिडेंट कंस्ट्रक्शन मैनेजर के लिए फोर्टी फाइव थाउजेंड पर मंथ और साइट सुपरवाइजर पोस्ट के लिए ट्वेंटी सेवन थाउजेंड पर मंथ आपको सैलरी मिल जाएगी। नेक्स्ट बात कर लेते हैं कॉन्ट्रैक्ट पीरियड की। तो फ्रेंड्स इनिशियली आपको एक साल के लिए हायर किया जाएगा और उस एक साल में आपका परफॉर्मेंस चेक किया जाएगा। अगर आपका परफॉर्मेंस अच्छा रहा तो उसके बाद इसको एक्सटेंड कर दिया जाएगा। नेक्स्ट फ्रेंड्स अगर आप लोग इंटीग्रेटेड डुअल डिग्री यानी कि पाँच साल का B B tech plus M E M tech करके रखे हो तो भी आप लोग इसके लिए एलिजिबल हो, इसमें अप्लाई कर सकते हो। बात कर लेते हैं सिलेक्शन प्रोसीड्योर के बारे में। तो फ्रेंड्स सिलेक्शन प्रोसीड्योर में आपके क्वालिफिकेशन और आपके एक्सपीरियंस के ऊपर डिपेंड करके आपको शॉर्टलिस्ट किया जाएगा। अगर आप लोग उसमें शॉर्टलिस्ट होते हो तो उसके बाद आपको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा और अगर आप लोग इंटरव्यू में क्वालिफाई कर जाते हो तो उसके बाद आपका सिलेक्शन यहीं पे हो जाएगी। बात कर लेते हैं एप्लीकेशन प्रोसीड्योर के बारे में। तो फ्रेंड्स एप्लीकेशन प्रोसीड्योर यहीं पे ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों रखा गया है। फर्स्ट आपको इसका एक ऑफिशियल ऑफलाइन फॉर्म है जिसको आपको प्रिंट करना होगा और प्रिंट करने के बाद आपको उसको अच्छे से फिल करना होगा और फिल करने के बाद आपको उसको स्कैन करके एक पीडीएफ बनानी पड़ेगी। जब आप लोग इसमें ऑनलाइन फॉर्म फिल करोगे तो उस टाइम आपको इस एप्लीकेशन फॉर्म का जो स्कैन कॉपी है वो आपको वहाँ पे अपलोड करना होगा और उसके बाद आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म को अच्छे से फिल करके सबमिट करना होगा और सबमिट करने के बाद आपको एक एक्नॉलेजमेंट मेल मिल जाएगी जिसको आपको स्क्रीनशॉट लेके प्रिंट करना होगा। उसके साथ आपका जो ओरिजिनल एप्लीकेशन फॉर्म है वो और उसके साथ आपका जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन का मार्कशीट्स और सर्टिफिकेट्स है उसका सेल्फ अटेस्टेड फोटोकॉपी, उसके अलावा आपका एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट का सेल्फ अटेस्टेड फोटोकॉपी, उसके साथ अगर आप लोग S C S T O B C candidate हो तो उन लोगों के लिए कास्ट सर्टिफिकेट का self attested photocopy, E W S candidate के लिए इनकम सर्टिफिकेट का सेल्फ अटेस्टेड फोटोकॉपी और पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के लिए डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट का सेल्फ अटेस्टेड फोटोकॉपी और उसके साथ आपका आधार कार्ड का सेल्फ अटेस्टेड फोटोकॉपी, ये सब डॉक्यूमेंट्स का सेल्फ अटेस्टेड फोटोकॉपीज आपको उस एप्लीकेशन फॉर्म के साथ अटैच करके एक एनवेलप बनानी पड़ेगी और उस एनवेलप के ऊपर आपको मेंशन करना होगा कि application for the post of आप कौन सी पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हो, उसका नेम और उसके पास एडवर्टाइजमेंट नंबर और ये मेंशन करने के बाद आपको उस एनवेलप को इसका जो ऑफिशियल एड्रेस यहीं पे मेंशन किया हुआ है आपको उसी एड्रेस पे स्पीड पोस्ट या तो रजिस्टर्ड पोस्ट के थ्रू पे सेंड करना होगा। इसमें ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म सबमिशन के लिए लास्ट डेट रखा गया है नाइनटीन्थ मार्च 2022 और एप्लीकेशन फॉर्म का हार्ड कॉपी सबमिशन के लिए लास्ट डेट रखा गया है ट्वेंटी नाइन्थ मार्च 2022।
तो फ्रेंड्स ये है इसका डिटेल्स एप्लीकेशन प्रोसीड्योर। अगर आप लोग दोनों में से कोई भी एक स्टेप को स्किप करते हो तो उस केस में आपका एप्लीकेशन फॉर्म रिजेक्ट कर दिया जाएगा। तो फ्रेंड्स ये है इसका डिटेल्स नोटिफिकेशन। नेक्स्ट मैं आप लोग को ऑफलाइन फॉर्म दिखाई देता हूँ। तो फ्रेंड्स ये है इसका ऑफलाइन एप्लीकेशन फॉर्म, जिसमें फर्स्ट आपको एक recent colour passport size photograph attach करना होगा। उसके बाद आप लोग जो भी पर्टिकुलर पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हो उसका नेम आपको यहीं पे मेंशन करना है। उसके बाद आपको आपका पोस्ट कोड यहीं पे मेंशन करना होगा। नेक्स्ट आपको आपका नेम, आपका date of birth, gender, religion और कास्ट कैटेगरी, अगर आप लोग पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हो तो उसका डिटेल्स भी आप लोग यहीं पे फिल कर सकते हो। नेक्स्ट आपको आपका Aadhaar number, marital status, father's name, mother's name, communication address with email ID and mobile number आपको फिल करना है। उसके बाद आपको आपका एजुकेशनल क्वालिफिकेशन और एक्सपीरियंस का डिटेल्स आपको यहीं पे फिल करना होगा। तो फ्रेंड्स ये है इसका ऑफलाइन एप्लीकेशन फॉर्म का डिटेल्स। नेक्स्ट मैं आप लोगों को दिखाया था इसमें ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म कैसे सबमिट करना है। तो फ्रेंड्स ये है इसका Official Website और ये है इसका Official Notification जो आप लोग देख पा रहे हो। इसमें आप लोग जो भी पर्टिकुलर पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हो उसके नीचे में आप लोग को Apply Online ऑप्शन दिख रहा है, जिसमें आपको क्लिक करना होगा और क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरीके का गूगल फॉर्म ओपन हो जाएगी, जिसमें फर्स्ट आपको आपका ईमेल आईडी फिल करना है। उसके बाद आप लोग जो भी पर्टिकुलर डिसिप्लिन के लिए अप्लाई करना चाहते हो उसको आपको यहीं से चूज करना है और उसके बाद आपको नेक्स्ट ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। नेक्स्ट ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपके सामने एप्लीकेशन फॉर्म का नेक्स्ट पार्ट ओपन हो जाएगी और लास्ट में आपको आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है उसको आपको स्कैन करके उसका पीडीएफ बना के इसमें आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने के टाइम अपलोड करना होगा। तो फ्रेंड्स ये है इसका डिटेल्स नोटिफिकेशन और online and offline form fill up का डिटेल्स। मैं इस Official Notification और एप्लीकेशन फॉर्म का पीडीएफ मैं टेलीग्राम चैनल पे शेयर कर दूंगा, आप लोग वहां से चेकआउट कर सकते हो। अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया हो तो जरूर ज्वाइन कर लेना, क्योंकि मैं जो भी वीडियोस बना के यूट्यूब में अपलोड करता हूँ उसका लिंक वगैरह मैं वहाँ पे शेयर कर देता हूँ। अगर आप लोग कोई भी नोटिफिकेशन यहाँ पे मिस कर देते हो तो आप लोग हमारे टेलीग्राम चैनल से चेकआउट कर सकते हो। उसके अलावा जॉब रिलेटेड अगर कोई भी न्यूज़ या तो इन्फॉर्मेशन आती है तो मैं टेलीग्राम चैनल पर शेयर कर देता हूँ और आगे भी शेयर करता रहूँगा। और उसके साथ एग्जाम का सिलेबस और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स मैं टेलीग्राम चैनल पर शेयर कर देता हूँ। तो अभी कभी हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाए, आप लोगों को भी फायदा मिलेगा। और टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में से मिल जाएगी और अप्लाई करने का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में से मिल जाएगी। आप लोगों में से कौन कौन इसके लिए अप्लाई कर रहे हो कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। और अगर आपका कोई भी डाउट्स है तो क्वेश्चन है तो आप लोग कमेंट करके पूछ सकते हो। अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं की हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन को प्रेस कर दो ताकि आपको आने वाले सारी अपडेट मिल सके। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें ताकि मैं मोटिवेशन मिले ऐसे अच्छे अच्छे नोटिफिकेशन आप लोगों के लिए लेके आने के लिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे एक नया जॉब नोटिफिकेशन के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, थैंक यू।